बीस साल के दरमियान की जो बसेज़ हैं उनको हम पाँच लाख रुपए का subsidy देते हैं रिप्लेसमेंट करने के लिए। तो उसमें हमारे पास जितने भी एप्लीकेंट्स आते हैं उसका एक पीरियोडिकल मीटिंग होता है ट्रांसपोर्ट कमिश्नर साहब की चेयरमैनशिप में, और ऐसे केसेस अप्रूव होते हैं। बदकिस्मती ये है कि Jammu में हमने देखा कि बहुत सारे केसेस एप्लीकेंट्स आ जाते हैं, लेकिन Kashmir डिवीज़न में इसका रिस्पांस थोड़ा पुअर है। तो मैं आपकी वसात से तमाम ड्राइवर साहिबान से गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपकी गाड़ी पंद्रह साल क्रॉस कर चुकी है बस, तो आप सामने आ जाइए, आपको पाँच लाख रुपए का subsidy हम दे सकते हैं।
2023 में कम से कम 400 गाड़ियाँ निकल गई, जो जिसका फ़ायदा हमारे पास नहीं पहुँचा। आम टैक्सी ड्राइवर के पास वो फ़ायदा नहीं पहुँचा। टैक्सी ड्राइवर के पास इस तरह फ़ायदा नहीं पहुँचा क्योंकि वो पंद्रह साल हमारे लिए बहुत कम थी। वो पंद्रह साल के लिए वो गाड़ी परमिट दिया था, वो हमारे लिए कम थी। हम ये नहीं कहते थे हमें हमें पाँच लाख मिलेगा तो पाँच लाख से में आता क्या है आजकल? बत्तीस लाख का गाड़ी है आजकल सर, और हमारा पाँच लाख के पाँच लाख में subsidy मिल जाएगा, उसमें क्या हो जाएगा हमारा ड्राइवर का? Subsidy की रकम और बढ़ना चाहिए, तब हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है।
यहाँ पे उसका फ़ायदा किसी ने नहीं उठाया, क्योंकि यहाँ पे कहते हैं कि पंद्रह साल पुरानी गाड़ी आप खुद कंडम कर लो, उस पर हम पाँच लाख रुपए देंगे। लेकिन यहाँ पे पंद्रह साल पुरानी गाड़ी कोई कंडम करने के लिए तैयार नहीं है। यहाँ पे हमारा था biggest transport fleet in valley, हमारे पास सेवन हंड्रेड फिफ्टी व्हीकल्स थी।
अभी कितनी गाड़ियाँ हैं?
अभी हमारे पास दो सौ गाड़ियाँ तक होगी, डिस्ट्रिक्ट में भी और यहाँ पे भी।